रावन पर शनी का परकोप एक लंका का राजा रावन था वे कहता था मैं रावन हूँ मैं ही रावन हूँ मुझसे कोई भी नहीं जीश सकता ग्यान के नो वेत अठारा पुरान और सारे गरंद उसको याद थे शिव की साथ पर अपना शीश काट कर चड़ाया था लेकिन शिव ने उसे जिवित कर दिया और अमरता का वरदान दिया लेकिन वानल और भालों से बच कर रहना सोने की लंका, सो पुत्र, सो रानिया, इतने सारे नोकर, राक्षस उसके साथ थे लेकिन अमर्ता की दिवान की थी, वे कहता था कि मैं ही भरम हूँ, मुझे कोई नहीं मार सकता महान बलशाली सब देवता उसकी कैद में थे, ताकतवर्ग बनने के लिए उसने तपस्वियों को खाना शुरू किया, उनका खून निकाल निकाल कर पिया और तपस्वियों के रक्ष के मटके भर भर कर रखता था, सब राक्षस उन्हें ही पीते थे बच्चों को भी नहीं छोड़ता था, संसार में आहा कान मचा हुआ था जब शनी ने यह देखा तो भहुत करोधाया, शनी को भी अपनी कैद में रखा हुआ था हनमान ने होने आजात कराया, शनी ने का, हे रावन तो कितना अत्याचार कर रहा है, मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा रावन को मानने के लिए शनी ने हनमान और राम का साथ दिया, सीता अजात होने के बाद राम और शनी सबने रावन को मानना चाहा रावन शनी के खोफ से मर गया रावन का पूरा परिवार समाप्थ हो गया जिस पर शनी कुपित हो जो अत्याचारी हो उसे शनी समाप्थ कर देते हैं जैसे रावन के कुल में कोई दिया जलाने वाला भी ना रहा हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करें और मैक्सिमन से मैक्सिमम इस वीडियो को शेर करें